Hello friends, welcome back to my channel creativity with Khushi और मैं हूँ खुशी। सो गाइस, आज हम बनाने वाले हैं winter socks जो जिसका लुक आने वाला है बूट जैसा। तो उसके लिए हमें क्या चाहिए, तो एक पुरानी जीन्स यहाँ पे मैंने ली है। उसके बाद इस तरह से कोई भी आप कपड़ा ले सकते हो जो आपको पसंद है वो। सो, मुझे इसका कलर और डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा पसंद है, इसीलिए मैंने ये वाला फैब्रिक लिया है। ये सिल्क का है और हमें चाहिए इस तरह से फोम शीट, तो काफ़ी स्पंजी रहती है इसीलिए। तो अब हमें क्या करना है, आपकी कोई भी चंपल या तो आपका पैर का भी नाप आप ले सकते हो। तो सबसे पहले मैं इसे कट कर रही हूँ। इस तरह से हमें दोनों नीचे के जो पोइचे है उसे कट कर लेने हैं। ये मैंने कट कर लिए हैं दोनों के दोनों। अब हम क्या करेंगे, इसकी सिलाई है वो हम खोल देंगे। सो, ये देखिए मैंने दोनों को ओपन कर लिया है। मैंने ओपन क्यों किया है, क्योंकि यहाँ पे बहुत डबल फोल्ड किया होता है ना, तो बहुत ज़्यादा थिक हो जाता है, इसीलिए इसे हम नहीं यूज़ करेंगे। अब आप चाहे तो पैर का भी नाप ले सकते हो। पैर का नाप लेना है तो आप क्या करेंगे कि आपको पैर को इस तरह से रखना है ऊपर और ड्राइंग कर लेनी है आपके पैर के नाप की। और आपकी कोई भी चंपल भी आप लेके इस तरह से रख के आप प्रॉपर, आप अगर चंपल रखेंगे तो आपको एक्स्ट्रा मार्जिन लेने की ज़रूरत नहीं रहेगी, प्रॉपरली आपका हो जाएगा। जैसे चंपल है उसी तरह से यहाँ पे ड्रॉ कर लिया है। अब हम इसे कट कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे दोनों पैर के कट कर लिए हैं। अभी इसी तरह से हमें ये फोम शीट भी कट करनी है सेम नाप की, और ये जो हमने फैब्रिक लिया है ऊपर सिल्क का उसे भी कट करना है। ये देखिए ये तीनों पार्ट हो गए हैं कट। अब यहाँ पे मैं लाइनिंग लगा दूंगी इस तरह से।
तो गाइज़ यहाँ पे देखिए मैंने ये जो कट किया है उसका मेज़रमेंट मैंने आगे भी वीडियो में बताया है। अगर आपको कट करना है तो जो नीचे का पार्ट हमने रेडी किया है उसे आप हाफ कर लीजिए इस तरह से। और देखिए साइड में ये हाफ हाफ इंच सिर्फ एक्स्ट्रा है, बाकी उसी के नाप का ही मैंने इस तरह से कट किया है। उसे रख कर ही कट करना है, बाकी साइड में आपको हाफ इंच एक्स्ट्रा देना है। उसके बाद इस तरह से दोनों को आमने सामने रखना है और सिलाई करने से पहले मैं यहाँ पे पिन से सिक्योर कर रही हूँ और पीछे का जो बच रहा है पार्ट उसका मैं मेज़रमेंट निकाल रही हूँ। देखिए इस तरह से।
पूरा हमें घुमाते हुए इसका मेज़रमेंट निकालना है। तो यहाँ पे मेरा आ रहा है साढ़े ग्यारह। तो यहाँ पे साढ़े ग्यारह आया है तो मैं यहाँ पे रखूँगी बारह, क्योंकि आधा इंच यहाँ पे अटैच होगा, उसके लिए मार्जिन एक्स्ट्रा रख रहे हैं हाफ इंच। तो टोटल आया था साढ़े ग्यारह, अभी रख रहे हैं बारह। तो बारह की हमें दो स्ट्रिपें रेडी करनी है। तो यहाँ पे देखिए बारह इंचज़ की मैंने दो स्ट्रिपें रेडी की है। ये देखिए इसका मेज़रमेंट आ रहा है बारह और इसकी चौड़ाई हो रही है दो इंचज़। तो इस तरह की आपको स्ट्रिपें कट करनी है। आप, आपका जो भी नाप है उस हिसाब से आप कट कीजिए। अभी देखिए यहाँ पे किस तरह से अटैच करना है। अभी जो हमने यहाँ पे जगह छोड़ी है, जब हम सिलाई करेंगे तब भी यहाँ पे इतनी सी जगह छोड़ देंगे ताकि ये जो हमने पीछे का जो कट किया है वो हमें यहाँ पे अटैच करना है। इसीलिए देखिए इस तरह से यहाँ पे अटैच हो जाएगा। और यहाँ पे सबसे पहले हम पाइपिंग लगा लेंगे। तो इस तरह की पट्टी हम यहाँ पे अटैच करेंगे ताकि क्या होगा कि धागे भी ना दिखे और अच्छे से लुक भी आ जाए। अगर कॉन्ट्रास्ट कलर यूज़ करेंगे तो काफ़ी अच्छा लगेगा। और बॉर्डर है वो हमें बॉर्डर के ऊपर भी पाइपिंग लगा लेंगे और बॉर्डर को हम इसी तरह से यहाँ पे लगा देंगे।
तो देखिए यहाँ पे मैंने ये स्ट्रिप अटैच कर दी है। अभी हमें क्या करना है, और हम इस तरह से इसे रखेंगे और यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा नहीं करना है, यहीं तक की हमें सिलाई करनी है, इतना हमें छोड़ देना है। सेम इसी तरह से दूसरी साइड भी यहाँ तक हमें सिलाई लगानी है, इतना छोड़ देना है। अभी यहाँ पे देखिए मैंने इसे अटैच कर लिया है। अभी ये जो हमने स्ट्रिप रेडी की है उसे क्या करेंगे हम, तो यहाँ पे हमने जो जगह रखी है बस उसी के लिए रखी है। यहाँ पे हम इस तरह से स्ट्रिप को रखेंगे अंदर की ओर और ऊपर हम सिलाई कर लेंगे। यहाँ पे अंदर नहीं रखना है, हमें ऊपर की साइड ही इसे रखना है। ये जो हमने स्ट्रिप लगाई है उस हिस्से को हम ऊपर रखेंगे और बिना स्ट्रिप वाला हम नीचे रखेंगे। तो इस तरह से यहाँ पे रखेंगे, यहाँ पर और यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। फिर हम यहाँ से नॉर्मल सिलाई लगा देंगे पूरे में। सो ये देखिए ये हमारे दोनों बूट बन के रेडी हो गए हैं। नीचे भी हमने सेम फैब्रिक रखा है ताकि अंदर ब्लैक दिखती है और पूरी ये पिंक कलर की बूट बनी है। और यहाँ पे हमने अलग कलर लगाया है ताकि इसका एकदम अलग से लुक आ जाए।
सो गाइज़ आपको ये बूट का वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। और भी आपको बूट के या तो winter socks के आपको वीडियो देखने हैं तो काफ़ी सारे आगे भी मैंने वीडियो अपलोड किए हैं, वो भी आप देख सकते हो। तो फिर मिलेंगे दोस्तों इसी तरह के नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।